तो आज बात करते हैं आउट साइड माइक्रोमेटर के कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में तो आशा करता हूँ आज आपको कुछ नॉलेजफुल सुनने और देखने को मिलेगा अगर वीडियो आपको अच्छे लगे तो लाइक करिएगा कमेंट करेंगा और सब्सक्राइब तो आउट साइड माईक्रोमेटर के बारे में जालनें वार्ट की नाम क्या है जो की बहुत इंप्सक्राइब होते हैं आपर दिविजेन एक लोग डिविजन एक एमेंका हुता है जहां तक आप देख पा रहे हैं 1 mm 2 mm 3 mm 4 mm 5 mm ऐसे करके 1 mm रेता और लोवार्ड डिवीजन जो 0.5 पांट फाइब का लोर्ड डिवीजन अब आते हैं इसे स्टॉप या फिर इस्टॉप बोलते हैं ऐसे हम कोई भी रीडिंग लेकर इसे बंद कर सकते हैं बंद करके आप रीडिंग ले सकते हैं जिसे एक component है कोई भी component है इसके मैं clamp कर दिया clamp करके मैं स्कूप बंद कर दूँगा फिर ये घुमना बंद कर देगा इसके बाद हम निकालके reading ले लेंगे यह है मेरा frame इसे हम frame बोलके है फ्रेम है जो काश्रारन का बना होता है इसके ऊपर ही हमें range लिखी रहती है कितना से कितना micrometer है तो यह 0 से 25 mm के 20 micrometer है यह होती है 0 से 20, 25 से 50, 50 से 50 वगरा वगरा यह है मेरा anvil यह है मेरा anvil जो fix रहता है यह है मेरा spindle इसके अंदर nut बोल्ट चूड़ी कटी हुई रहती है यह है मेरा ratchet stop माइक्रो मेडर की reading लेते समय हमें तीन बातों को ध्यान देना पड़ता है मेन स्केल मेन स्केल का में डिविजन में डिविजन हाफ स्केल हाफ स्केल जो 0.5 की कटी होती है तो हम इसमें चेक करते है मेरी reading कितनी है मैंने मेन स्केल का मेन डिविजन देख रहा है जो 1 mm की रहती है 5 हो चुकी है 6 हो चुकी है 7 8 हो चुकी है मेन स्केल कुरूर चल्विजण सारभ एक बाध हम चेक करेंगे की घ्रिजन 2 ऑ्षिंद डविजन गया है की नहीं मुंद देख रहें की अर्ट निकल चुकी है और अख सिर्छ्थी Jesse स्वेंगेश सिल क्वृ सिलि पनी Mormon अनले में हिन्ल चुकूर how आब हम रीडिंग चेक करेंगी कि रीडिंग किती हुए मेनी स्केल दिविजन 8 पर गई थी हाफ स्केल डिविजन 0.5 गई थी और थिम बली स्केल डिविजन वो 0.3 1 का मेच कर रहा था 0.3 1 मेच कर रहा था तो रीडिंग हो गई 1.8, 8.8 1